वन बाय वन उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। सो पहला टॉपिक है कि किस भारतीय शहर को राष्ट्रीय श्रेणी में यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में जोड़ा गया है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है, सो प्लीज़ इसको नोट डाउन आप ज़रूर कर लेना। सो चलिए स्टार्ट करते हैं कि किस भारतीय शहर को राष्ट्रीय श्रेणी में यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क में जोड़ा गया है। सो पहले यहाँ यूनेस्को के बारे में जान लेते हैं। सो यूनेस्को का जो स्थापना है, जस्ट वेट, यूनेस्को का स्थापना वह सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ था। ओके, इसका जो मुख्यालय है, मुख्यालय वह पेरिस में है। अगर हम उद्देश्य की बात करें कि यूनेस्को का उद्देश्य क्या है, तो शिक्षा, संस्कृति के अंतर्राष्ट्रीय सहयोग, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से शांति एवं सुरक्षा की स्थापना करना, शांति एवं सुरक्षा का स्थापना करना। क्लियर। तो ये हमने यूनेस्को के बारे में जान लिया। अब आते हैं मुद्दे पे कि किस भारतीय शहर को साहित्य श्रेणी में यूनेस्को क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क में जोड़ा गया है। सो इसका जो राइट आंसर है वह है कोझिकोड। कोझिकोड। Okay, clear. अब यहाँ से आपको ना डाउटफुल क्वेश्चंस क्रिएट किए जा सकते हैं, क्योंकि भारत के दो शहर को यूनेस्को के क्रिएटिव सिटीज़ नेटवर्क से जोड़ा गया है। पहला तो हो गया कोझिकोड, दूसरा हो गया ग्वालियर, ग्वालियर। ठीक है। अब यहाँ नोट करने वाली बात यह है कि जो कोझिकोड है, ठीक है, इसको साहित्य श्रेणी में अपनी जगह बनाई है। ओके, साहित्य श्रेणी में, ठीक है। जो ग्वालियर है यह संगीत श्रेणी में। ओके, सो ये दोनों डाउटफुल आपसे टॉपिक पूछे जा सकते हैं, तो इसको याद रखना कि जो कोझिकोड है यह साहित्य श्रेणी में अपना जगह बनाया है, ग्वालियर संगीत श्रेणी में। जो कोझिकोड है यह केरल केरल में स्थित है, जो ग्वालियर है यह एम पी में स्थित है। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है, कौन सी संस्था घरों में मुद्रा स्फीति प्रत्याशा सर्वेक्षण आयोजित करती है? सो राइट आंसर है R B I. Okay, R B I के बारे में जान लेते हैं। इसका स्थापना आर बी आई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस के प्रावधानों के अनुसार हुआ था और स्थापना हुआ था आर बी आई का उन्नीस सौ पैंतीस में। ओके, आर बी आई का स्थापना उन्नीस सौ पैंतीस में हुआ था। ओके, तो ये आपको याद रखना है। प्रारंभ में इसका जो हेडक्वार्टर था कोलकाता में है। उन्नीस सौ सैंतीस में मुंबई आया। उन्नीस सौ सैंतीस में जो मुख्यालय है वह कोलकाता से मुंबई आया। क्लियर। ओके, सो आर बी आई ने घरों में घरों की मुद्रा स्फीति प्रत्याशा सर्वेक्षण और उपभोक्ता विश्वास सर्वेक्षण शुरू करने की घोषणा की है, जो कि दिसंबर दो हज़ार तेईस के निर्धारित द्वैमासिक मौद्रिक नीति के लिए महत्वपूर्ण इनपुट का प्रावधान करेगा। ठीक है, और ये जो सर्वेक्षण है भोपाल, भुवनेश्वर, चेन्नई, दिल्ली सहित उन्नीस शहरों में आयोजित किए जाएंगे। ओके, तो ये भी याद रखना है कि उन्नीस शहरों में आयोजित किए जाएंगे। क्लियर। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है, किस संगठन ने कृषि और खाद्य सुरक्षा पर आपदा का प्रभाव जारी किया है? ओके, सो राइट है इसका F A O, food and agriculture organisations. Okay, इसकी स्थापना सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ था। इसका जो हेडक्वार्टर है वह रोम में है। ओके, अगर हम एफ ए ओ के उद्देश्य की बात करें कि किस मोटिव पे काम करता है, तो भूखमरी को कम करना, भूखमरी को जस्ट वेट कम करना, खाद्य सुरक्षा को बढ़ावा देना, ओके, स्थायी कृषि के माध्यम से, ओके, स्थायी कृषि के से भूखमरी को दूर करना, खाद्य संसाधन को पैदा करना। क्लियर। एफ ए ओ की कृषि और खाद्य सुरक्षा आपदा का प्रभाव का प्रभाव शीर्षक वाली रिपोर्ट के अनुसार रिपोर्ट के अनुसार पिछले पाँच दशकों में पिछले पाँच दशकों में अत्यधिक आपदा अत्यधिक आपदा घटनाओं की आवृत्ति की आवृत्ति में उल्लेखनीय वृद्धि हुई। क्लियर। ये आपको याद रखना है कि जो A F sorry F A O है, कृषि और खाद्य सुरक्षा आपदा का प्रभाव शीर्षक वाली रिपोर्ट के अनुसार पिछले पाँच दशकों में अत्यधिक आपदा की आवृत्ति में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। ठीक है, उन्नीस सौ सत्तर के दशक में विश्व में प्रति वर्ष लगभग सौ घटनाएं होती थीं, जो कि पिछले अगर दो दशकों की बात करें तो वह सौ से बढ़कर ना पिछले पिछले दो दशकों में प्रतिवर्ष, ओके, प्रतिवर्ष जो कृषि आपदा है वह चार सौ बढ़ गया है। ठीक है, याद रखना उन्नीस सौ सत्तर के दशक में प्रतिवर्ष सौ कृषि आपदा था, तो आज के समय में पिछले दो दशकों में चार सौ कृषि आपदाएं हो गई हैं। ठीक है, तो ये जो कंटेंट है ना, ये जो कंटेंट है ये मेंस आंसर राइटिंग के प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, तो प्लीज़ इसको भी आप नोट करके रख लेना। ठीक है, तो यह जो है ना, यह प्रवृत्ति दुनिया भर में कृषि खाद्य सुरक्षा के लिए आपदाओं से उत्पन्न बढ़ती चुनौतियों और जोखिमों को उजागर करती है। ठीक है, तो आपसे ये भी ये भी क्वेश्चंस पूछा जाता है, पूछा सॉरी पूछा जा सकता है। ठीक है, कि इसका जो प्रोस्पेक्टिव है, तो आपको याद रखना है कि यह प्रवृत्ति यह प्रवृत्ति दुनिया भर में दुनिया भर में कृषि खाद्य सुरक्षा के लिए के लिए आपदाओं से उत्पन्न से उत्पन्न बढ़ती चुनौतियों बढ़ती चुनौतियों और जोखिमों को उजागर करती है, जोखिमों को उजागर करती है। Clear? तो I hope so कि आप इसको बिल्कुल क्लियर क्रिस्टल समझ गए कि पूरा मुद्दा क्या है, यह रिपोर्ट क्या कहता है और इसका मोटिव क्या है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर चार, किस फुटबॉलर खिलाड़ी ने सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी बैलन डी ओर, याद रखना बैलन डी ओर पुरस्कार जीता है? तो लियोनेसी मेसी, याद रखना लियोनेसी मेसी। ठीक है, ओके, अपने जीवन का आठवां बैलन डी ओर जीता है, आठवां बैलन डी ओर जीता है। क्लियर? छत्तीस वर्षीय मेसी ने दो हज़ार नौ में अपना पहला बैलन डी ओर जीता था, तो ये भी आपको याद रखना है कि अपने जीवन का जो फर्स्ट बैलन डी'ओर है बैलन डी'ओर है दो हज़ार नौ में जीता है। किसने? मेसी ने। ठीक है, चलिए चलते हैं लास्ट टॉपिक पे, क्वेश्चंस पे। भारत ने किस देश से एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा मिसाइल स्क्वाड्रन खरीदे हैं? तो ये सबको I hope पता हो चुका होगा, पता ही है। ठीक है, सो राइट जो इसका आंसर है वह है रूस। ओके, ये जो डील है दो हज़ार अठारह उन्नीस में जो भारत है वह रूस से पैंतीस हज़ार करोड़, याद रखना पैंतीस हज़ार करोड़ की एस फोर हंड्रेड मिसाइलें खरीदी थी। ठीक है, एस फोर हंड्रेड मिसाइलें खरीदी थी। तीन तो भारत में आ गई, जो दो है वह भारत और यूक्रेन के जो कन्फ्लिक्ट चल रहे थे चल रहे हैं उसको पाकर बाधित हुआ है उनका सप्लाई। ओके, सो एवरीबॉडी, आज का जो टोटल पांच कंटेंट था, I hope so कि हमने इसके बारे में भली भांति जान लिया। चलिए फिर मिलते हैं अगले सीरीज अगले सेशन में। तब तक के लिए thank you so much, धन्यवाद।